किसान साथियों नमस्कार आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल वे हैं मैं हूँ डॉक्टर अनिल कुमार्टियागी क्या आपने कभी सोचा है कि जिसके पास आठ ट्रोली गोबर हर महीने का मिलता हो वो उससे घनामरत किस प्रकार बनाता है और किस प्रकार उन्होंने अपनी कैमिकल खेती को लगबग जैवी खेती के बराबर लेकर जा रहे हैं ये मैंने लगबग किया है हमने हर महीने हम दस आठ से दस ट्रोली गोबर का हम घनामरत बनाते हैं ये घनामरत किस प्रकार बनाते हैं यहाँ पर दो प्रकार के जानवर हैं एक हैं एचेफ काउ इनके पास लगबग 40 के करीब एचेफ काउ हैं और 40 के करीबी भेहस हैं हम इन सब का गोबुत्र और गोबर इकठा करते हैं कुछ गोबर हम गोबर गैस में इस्तेमाल करते हैं और जो बचे जाता है वो हमारा लगबग 8 से 10 ट्रोली परती माह हमारे को मिलता हैं हम उससे गोबर की खाद बनाते हैं और जो हमारा करीब 30 से 40 एकड जो बागवानी है हमने उसमें लगातार डाल रहे हैं अब इतनी जल्दी गोबर से अमूमन ये कहा जाता है कि एक वर्स लगता है कमपोस्ट बनने में लेकिन हम उसे दो से तीन महा में बना रहे हैं और धीरे धीरे उसका समय कम कर रहे हैं ये किस प्रकार कर रहे हैं आज मैं आपके सामने ये साजा करता हूँ ये देखिए ये टैंक है 2000 लिटर का एक ये टैंक है एक ये टैंक है 2000 लिटर का ये 4000 लिटर है और इधर देखेंगे आप 5500 लिटर के 4 टैंक हैं आप देखिए कितने सुव्यवस्थी तरीके से ये इसम इनलेट के पाइप लगे हुए हैं जो आउटलेट के पाइप है और उपर की तरफ इनलेट का पाइप है हर इसके पास जो आउटलेट है वहां पर एक वाल है और जो इनलेट है जहां से अंदर जाता है वहां पर एक वाल है यह एक मोटर लगा हुआ है यहां पर जो जब हम इ मैं इसे जीवा मरत इसलिए नहीं कहूंगा कि ये देशी गाएं का गोबर और पैसाब नहीं है इसमें तो राजीव दिखसित जी के फार्मूले के अनुसार जिस जानवर का पैसाब है उसी जानवर का इसमें गोबर है तो हम जो जैविक खाद बनाते हैं वो हम जब रोटेट करते हैं तो इसकी सहायता से रोटेट करते हैं इस प्रकार हमारे पास परतेक दस दिन में हम छे हजार लिटर जैविक खाद बनाते हैं अब इस छे हजार लिटर का हम क्या करते हैं जो हमारे हमने गोबर इकठा विया परतिमा आठ ट्रोली तो हम उसको फैला देते हैं उस प प्रतेक दस दिन के बाद उसे पल्टी करते हैं और इस प्रकार जो हमारा तीन महीने के अंदर बहुत अच्छा खाद बन जाता है। और अब जो गर्मी आ गई है धीरे धीरे वहाय आते आते हमारा दो माहा लगते हैं। इसमें हमारा जो सब का सब है ये जैविक खाद ये हमारे गोबर में काम नहीं आता हमारे पास फिर भी बच जाता है तो हम इसे खेत में सिचाई के साथ पोधों में देते हैं इसके बाद हम देखेंगे कि हमारा दो साल के अंदर और परती वर्ष हमारा कितना कारबन खेतों मे बढ़ता जा रहा है ये हुया जैविक खेती की और एक कदम जो बागवानी में हम कर रहे हैं इसे किस प्रकार करते हैं ये मेरे साथ बताएंगे जो यहां के मैनेजर हैं जो देखते हैं निधान भट्टी जी वो आपको बताएंगे कि इन्होंने इसे किस प्रकार करते हैं और याद रखते हैं और कितना गोबर और कितना यह मिलाते हैं इसमें अपना पहले इंटॉडक्शन दीजिए बताईए आप कौन है और यहां क्या काम करते हैं मेरा नाम नदान सिंग बटी है, मैं करपासागर एकड़िमी में रहता हूँ और करपासागर एकड़िमी में हम और गयनिक खेती करने की विदी से काम कर रहे हैं अच्छा, ये जो हम जीवामरत बनाते हैं, जेविखाद बनाते हैं, इसमें आप क्या डालते हैं? इसमें सर गुड डलता है, बेसन डलता है, और गोबर डलता है, पिशाव डलता है तो इनका कहना है कि इस दो हजार लीटर की टंकी में सो किलो गोबर, सो लीटर मुत्र और इसमें आपका दस किलो बेसन और दस किलो इसमें गुड के साथ में हम पाँच किलो सरसो की खली भी डालते हैं इतनी चीज डालकर ये प्रतेक दस दिन में बनता है और इसी रेशो में हम ये 6000 लीटर पूरे का पूरा बनाते हैं जिसे हम लगबग दसवे दिन या ग्यारवे दिन हम इसे अपने परियोग में लाते हैं अब मैं आपको दिखाऊंगा कि इस प्रकार से जो खाद बनता है वो अभी दो दिन पुराना गोबर कैसा है और जिसे दो महीने होगे वो गोबर कैसा है और जिसे दो महीने से तरह में है आईए मैं आपको दिखियो यह जो यहां पर आप देख रहे हैं पहले हम इस पुरे यहां पर देखें जितनी भी हमारी बे थी जगह थी तो पर्तेक में हम इसमें यह इस तरह से गोबर बिचा देते थे और ये एक देखिए कि आपको 90 दिन के अंदर से 100 दिन के अंदर किस प्रकार कितना भुरबुरा खाद हो गया ये कितना अच्छा खाद हो गया ये देखिए ये देखिए कितना अच्छा खाद बन करते यारो गया ये गोबर से है इसमें हमने कुछ न तेक 10 दिन के अंदर पल्टी करने का निश्चे किया है और इस प्रकार हम लगबग 60 दिन में ही हमारा खाद बनकर तयार होता रहेगा यह है गोबर से बहुत जल्दी खाद बनाने की एक तरफी हम जो जेविक खाद बना रहे हैं जिसे आप जीवा मरत भी कह सकते हैं तो जो ज अब मैं दिखाता हूँ कि कितने बड़े स्केल पर हम इसको बना रहे हैं चलिए वो दिखाता ह réplain यह वो इस्थान है जहां पर लाकर हम गोबर डालते हैं और उसके बाद उसका बैड्ड बनाकर वहाँ पर हम उसमें गड़े करकर उसमें अपना जेवी खाट डालते हैं और जेवी खाट डालने के बाद चूंकि अभी तक पहले सर्दियां थी हम परतेग 20 दिन में उसकी कटाई करते थे अब गर्मी आ गई है अब हम परतेग 10 दिन में उसकी कटाई करेंगे हमने एक यह भी अनुभाव किया है कि अगर हम बैड की हाइट ज्यादा अधिक रखते हैं तो हमें समय अधिक लगता है तो हमने ये निश्य किया है कि अब हम इस प्रोसेस को और तेज करने के लिए बैड की उचाई कम रखेंगे और हम अपने ट्रेक्टर के रोटावेटर से ही इसकी पल्टी कराएंगे अब ये देखिए ये जो ये खाद है आपका जो इतना बड़ा है इसमें कम से कम भी पांस ट्रोली खाद होगा ये बिल्कुल लगबग तयार है ये देखिए ये तयार हो चुगा इसकी पांच पल्टी हो गई है यानि कि इसे 100 डेज हो गए है ये वाला जो है ये एक दूसरा है इसकी चार पल्टी हुई है ये देखिए ये कितना अच्छा यहां से देखिए इसको कितना अच्छा खाद अभी बनकर तयार हो गया है इस पर हम 5-6 दिन बाद एक बार और कटाई करेंगे और ये हमारा खाद तयार हो जाएगा ये सब खाद हम जो अपने अमरूदों की सर्दियों की फसल ले रहे हैं हमारे धाई वर्स के पोदे हैं परतेक पोदे में हम 20 किलो ये गोबर का खाद लगाएंगे उसकी साथ में हम जो बेसिक न्यूटरेंट है जो फॉसफेट है पोटास है और जो नाइट्रोजन है वो भी देंगे इस प्रकार हम अपने पोदों को पूर्णते तत्व देंगे और धीरे धीरे दो साल के अंदर हम जैविक की तरफ बढ़ जाएंगे अभी आप एक चीज और दिखाता हूँ मैं अपर ये 3000 लिटर का टैंक है जो वहाँ से जैविक खाद हमारा बनता है लिक्विड फोर्म में इसमें लाते हैं और यहां लाकर इसके उपर डालते हैं और फिर हम इसे कवर कर देते हैं टाकि इसे डारेक्ट सनलाइट नहीं मिले इस प्रकार यह देखना आप के यह जो यह गोबर पड़ा हुआ है यह दो दिन का गोबर है और एक महा में इतना गोबर इकठा हो जाएगा कि जब इस गोबर को यह भी बिल्कुल कच्छा देगे और इसकी हम अभी छोटी सी ढहरी बनाएंगे लगबाग पांच दिन का इकठा करेंगे और इसको हम एक फिट से अधिक उचा नहीं रखेंगे अब और इसमर हम अपना जीवा मरत या जेवी खाद डाल कर इसकी अच्छी तरह इसमें मिला देंगे और फिर इसके उपर ढख देंगे और हम इसे साथ दिन में ही एक अच्छे खाद में परिवर्तित कर देंगे किसान साथियों इस जगह तक पहुँचने के लिए ये मुकाम असिल करने के लिए हमें समय लगा है पहले हमने अपने पोधों को ठीक किया, चूंकि सभी पोधे नीमा टोड से ग्रस्त थे, हमें उसमें एक साल लग गया, पोधों को ठीक किया, पोधे स्वस्थ हिये, फिर हमने अपना खाद का कारिय करम बढ़ाया, और हमें परचुर मात्रा में खाद मिलता है, और मुझे उम अधिक कमी, 60% से अधिक लोग ये गलती करते हैं, कि वो अपने खेत की मिट्टी टेस्ट नहीं कराते हैं, उनके खेत को किस चीज की आवज सकता है, चुकि पोधों को कारबन बहुत अच्छी मात्रा में चाहिए, आपके पोधे में आपका जो खेत है, उसमें कोई कमी नहीं ह होनी चाहिए, परचुर मात्रा में उसमें तत्वब मुझूद होने चाहिए, और अगर नहीं है, तो उसकी तैयारी करिए, उसके बाद बाग लगाए, इस प्रकार आप सफलों में, किसान साथियों ये थी मेरी प्रस्तुती, कि एक बड़े स्केल पर जहां आठ से दस ट्र धन्यवाद, नमस्कार, जै हिंद, जै भारत, वंदे मात्रा